जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। अभी आप ये जो नोटिफिकेशन देख सकते हैं, मैंने ये क्रोम ब्राउजर ओपन किया है। yantra india limited की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको जानकारी दे रहा हूँ। अभी भी इसका फॉर्म भरा जा रहा है और फॉर्म भरने का डेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं इसको जूम कर देता हूँ, आप यहाँ पर ध्यान से देखिए। इसका फॉर्म भरना का जो तिथि इन्होंने जारी किया गया था वो 1/3/2023 से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ था और इसका जो अंतिम तिथि रखा गया है वो 30/3/2023 रखा गया है। yantra india limited की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप देख सकते हैं। तो इसका जो फॉर्म है अभी भी भरा जा रहा है और 30/3/2023 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जहां से अप्लाई करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे आना है और यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन। जैसे आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे उसमें फार-, फॉर्म की तरह आपको ओपन देखा हुआ नजर आएगा और इसमें सारे डिटेल आपको फिल करना है। और फिल करने के बाद आपको जब जो आपने लॉगिन आईडी में जो आपने ईमेल आईडी फिल किया होगा और जो पासवर्ड आपने चूज किया होगा वो पासवर्ड यहाँ पर फिलअप करके आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ से आप आसानी से फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं कि नोटिफिकेशन में कितने यहाँ पर सीटें और कितने यहाँ पर, अ, उम्र के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और किस ट्रेड के लिए यहाँ पर कितनी सीट जारी की गई है। तो आपको सबसे पहले इसकी जरूरत पड़ेगी एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करने की। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए, एक आपको यहाँ पर होम का बटन दिख रहा है और यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन दिख रहा है। तो सिंपली आप एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन आपको देखने को मिला है। हिंदी में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हिंदी में कर सकते हैं, इंग्लिश में डाउनलोड करना चाहते हैं तो इंग्लिश में भी कर सकते हैं। तो हम सिंपली इंग्लिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा और जैसे आप डाउनलोड करेंगे तो आपको yantra india limited की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जिसमें नॉन ITI के लिए अलग सीट रखी गई है और ITI छात्रों के लिए अलग सीट रखी गई है। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए टोटल आपको यहाँ पर तिरपन सौ यहाँ पर आपको पंचानवे टोटल सीट देखने को मिले, जिसमें ITI के लिए 3508 सीट खाली है और नॉन ITI के लिए यहाँ पर आपको अठारह सौ सतासी सीट खाली देखने को मिल जाती है। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो वही डेट आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाती है। 1/3/2023 से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और इसका जो क्लोजिंग जो आप सबमिशन आप ऑनलाइन एप्लीकेशन जो डेट रखा है इन्होंने 30/3/2023 रखा है। उम्र के बारे में आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो छात्र फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं उनका जो उम्र होना चाहिए 15 से 24 वर्ष होना चाहिए और जो उम्र आपका काउंट किया जाएगा वो 30/3/2023 से काउंट किया जाएगा। जिसमें एस सी एस टी कैंडिडेट का यहाँ पर 5 वर्ष की छूट देखने को मिल जाती है। ओबीसी छात्रों के लिए यहाँ पर 3 साल की छूट देखने को मिल जाती है। बाकी जो अदर कैंडिडेट आते हैं जो कि फिजिकली हैंडीकैप के अंतर्गत आते हैं वो भी आप यहाँ पर देख लीजिएगा, आपके लिए अलग अलग यहाँ पर उम्र रखी गई है छूट में। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन में पूरी जानकारी देखने को मिल जाती है, जो कि फॉर नॉन ITI कैटेगरी के लिए अलग इन्होंने रखा है और जो छात्र ITI के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर अलग क्वालिफिकेशन रखा गया है। तो ITI छात्रों के लिए सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं तो इसमें जो आपका होना चाहिए एनसीवीटी और एससीवीटी से ITI कंप्लीट होना चाहिए, ये पहली बात है। और दूसरी बात आप ध्यान रखिएगा कि आपका हाई स्कूल में 50% होना चाहिए और 50% में आपका जो होना चाहिए मेट्रिकुलेशन में और आपका जो होना चाहिए वो 50% आपका होना चाहिए। और यहाँ पर जो नॉन ITI के अंतर्गत छात्र फॉर्म को अप्लाई करें, दसवीं में कम से कम 50% मार्क होना चाहिए और 40% जो मार्क है उनका मैथमेटिक्स में और साइंस में दोनों में होना चाहिए, इसको आप ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर वैकेंसी डिटेल में आपको कुछ अदर भी जानकारी देखने को मिल जाती है, जो इसमें इन्होंने फॉर्म भरने का तरीका इन्होंने बताया और किस वेबसाइट से फॉर्म भरा जाएगा इसके बारे में बनकर आया है। तो वो सब मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया, आपको ऑफिशियल वेबसाइट दिखा दिया जहाँ से फॉर्म को अप्लाई करना था, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पर अप्लाई करने के लिए इन्होंने यहाँ लिंक भी दे रखा है, तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, डायरेक्ट आप वहाँ से भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर कितने केबी का यहाँ पर आपको फोटो अपलोड करना है जेपीजी में या पीडीएफ में, सारी जानकारी इन्होंने दे रखी है। और फॉर्म भरते समय आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी इन्होंने उसकी भी जानकारी दे रखी है। तो सबसे पहले आपको जरूरत पड़ेगी आधार कार्ड की, इसके बाद दसवीं के मार्कशीट की, इसके बाद यहाँ पर जो छात्र ITI धारक है उनको ITI की मार्कशीट की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाना पड़ेगा कि आपने एनसीवीटी से किया या एससीवीटी से, आपका यहाँ पर इसका सर्टिफिकेट लगेगा। इसके बाद जाति प्रमाण पत्र लगेगा और इसके बाद यहाँ आपको फिजिकल सर्टिफिकेट यहाँ पर बनवाना पड़ेगा। जो छात्र पीएच या पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत आते, बाकी अदर के लिए यहाँ पर कोई भी इसकी जरूरत नहीं पड़ती है। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर आईडी के रूप में क्या अपलोड करना है, तो वोटर आईडी कार्ड या पासपोर्ट या पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या फोटो आईडी कार्ड इशू और सेंट्रल से होगा या स्टेट गवर्नमेंट से, दोनों चलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है जो कि स्कूल कॉलेज का स्टूडेंट है उसके अंतर्गत आप अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको पासपोर्ट के साथ साथ यहाँ पर और भी चीज़ें आपको अपलोड करना पड़ेगा, जैसे कि बैंक का पासबुक, उसके बाद वोटर आइडेंटिटी कार्ड, यहाँ पर पासपोर्ट और इसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिल आपके पास होगा तो अप्लाई कर, इसमें कर सकते हैं, नहीं होगा तो कोई भी दिक्कत नहीं। बाकी ड्राइविंग लाइसेंस ये सब होगा तो कर सकते हैं, अन्यथा आपके पास जो नहीं होगा उसको छोड़ दीजिएगा, कोई भी इसकी जरूरत नहीं है। सिलेक्शन की यदि बात करें तो यहाँ पर सिलेक्शन देख सकते हैं, इसमें नीचे साफ तौर पे लिखा गया selection will be done on the basis of merit list. कहने का मतलब ये कि इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो मेरिट लिस्ट पे होगा और इसमें आपका किसी भी तरह का कोई भी एग्जाम नहीं कराया जाएगा, तो बिल्कुल आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं, ना ही इसमें इंटरव्यू कराया जाएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको कुछ अदर भी जानकारी देखने को मिल जाती है कि ट्रेनिंग के दौरान आपको कितना पेमेंट दिया जाएगा। तो नॉन ITI के लिए यहाँ पर 6000 रखा गया और ITI छात्रों के लिए 7000 पर मंथ आपको देने की बात कही गई है। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर जो फॉर्म भरते समय आपको जो फीस पेमेंट करना पड़ेगा, जो छात्र जनरल और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनको दो सौ रुपये और प्लस उनका जीएसटी चार्ज यहाँ पर लगेगा। और जो छात्र वुमेन या एससी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर सौ रुपये यहाँ पर जमा करना पड़ेगा फीस। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर मेडिकल फिटनेस के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है, तो आप इसको बनवा लीजिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको सीट खाली देखने को मिल जाती है कि किस यहाँ पर कैटेगरी के लिए यहाँ पर कितनी सीट खाली है। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए जिसमें छत्तीसगढ़ यहाँ पर जो रखा गया है, ठीक है, सॉरी चंडीगढ़ जो यहाँ पर रखा गया है उसके लिए अलग यहाँ पर सीट खाली है और यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश देखने को मिल जाता है, इसमें अलग सीट खाली है और यहाँ पर अलग-अलग यहाँ पर आपको राज्यों में अलग-अलग सीटें खाली देखने को मिल जाती है। तो आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आप आराम से देख लीजिएगा। नोटिफिकेशन काफ़ी लंबा है तो इसमें क्रम वाइज बताना मुश्किल है, तो आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। जहां से मैंने ये वेबसाइट बताया वहां से मैंने डाउनलोड करने का प्रक्रिया भी बताया, तो वहां से आप इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर लीजिएगा।